Shut up and sit down.
Teacher par nibandh, शिक्षक पर निबंध, प्रस्तावना। शिक्षक वह होते हैं जो अपने ज्ञान की ज्योति से हमें प्रकाशित करते हैं और हमारा मार्गदर्शन करते हैं। यह किसी भी आयु वर्ग के लोग हो सकते हैं और इनका हमारे जीवन को सफल बनाने में बहुत बड़ा योगदान होता है। इतिहास में जितने भी महापुरुष हुए, सभी के शिक्षकों का भी ज़िक्र हमें मिलता है। शिक्षक, जिसे हम गुरु कहकर भी बुलाते हैं और हमारे अभिलेखों में गुरु को वंदनीय एवं पूजनीय बताया गया है। हम प्रत्येक गुरु पूर्णिमा के अवसर पर इनकी पूजा भी करते हैं। हमारे पुराणों में गुरु को भगवान से बढ़कर बताया गया है। वो इसलिए क्योंकि यह माना जाता है कि धरती पर मनुष्य जब आया तो उसे भगवान का बोध नहीं था। वह गुरु ही है जिसने मनुष्य को भगवान से अवगत कराया। इसलिए पहले गुरु की पूजा की जाती है और उसके बाद भगवान की। हमारे हिंदू मान्यताओं में शिक्षक को भगवान से भी ऊपर माना जाता है। शिक्षक की उपयोगिता। किसी भी समाज को विकसित करने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि वहाँ के लोग शिक्षित हो और एक शिक्षक ही ऐसे समाज का निर्माण कर सकता है। अर्थात शिक्षक को हम किसी देश की प्रगति का सूचक मान सकते हैं। वे बच्चों को शिक्षित करते हैं और अपने ज्ञान की आभा से उन्हें चमकना सिखाते हैं, जिससे बच्चे क्षितिज से निकलते नन्ही किरणों से सफ़र तय करके नभ तल पर आकर सूर्य की तरह चमकना सीख जाते हैं और देश का नाम रोशन करते हैं। मनुष्य चाहे जितना भी बड़ा क्यों ना हो जाए, उसे कभी ना कभी एक मार्गदर्शक की आवश्यकता ज़रूर पड़ती है और आपका मार्गदर्शक ही आपका शिक्षक व गुरु है। गुरु की सीमा केवल स्कूली पुस्तकों मात्र तक सीमित नहीं होती, ज़रूरत पड़ने पर वे सच्चे दोस्त भी बन जाते हैं और आपकी हर प्रकार से सहायता करते हैं। किसे आप शिक्षक कह सकते हैं? ऐसे तो हर वह शख्स शिक्षक कहलाता है जिससे आप कुछ सीखते हैं, चाहे वो आपकी माँ ही क्यों ना हो। माँ किसी भी व्यक्ति की पहली शिक्षक होती है, जो उसे चलना, बोलना जैसी मूलभूत आवश्यकताएँ सिखाती है। अध्यापक वह व्यक्ति है जो आपको स्कूल में शिक्षा देते हैं। गुरु जो जीवन संबंधी ज्ञान देते हैं और शिक्षक इन दोनों के मिश्रण को कहते हैं, जो आवश्यकता पड़ने पर हर प्रकार से आपको अज्ञान के अंधेरे से बाहर निकालते हैं। हम अपने शिक्षकों का जितना भी गुणगान करें, कम ही है और छात्रों के जीवन में उनके स्कूली शिक्षकों का बहुत योगदान होता है। वे उन्हें सदैव याद रखते हैं। महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनैतिक गुरु मानते थे। ठीक इसी प्रकार भले किसी के जीवन में गुरु अलौकिक रूप से उपस्थित रहते हैं, परंतु उसके शिष्य के अच्छे प्रदर्शन से गुरु की चर्चा खुद ब खुद होने लगती है। निष्कर्ष, शिक्षक की आवश्यकता सर्वत्र होती है, जिसे नकारा नहीं जा सकता। उनकी शिक्षा की झलक हमें उनके शास्त्रों में मिल जाती है। एक अच्छा गुरु सदैव अपने शिष्य को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। हमें सदैव अपने गुरु का आदर करना चाहिए और सच्चे मायनों में गुरु का आदर तभी हो सकता है जब हम उनके बताए गए मार्ग पर चले। एक शिक्षक होना बहुत कठिन कार्य है और नमन है सभी शिक्षकों को जिसने मेरे जीवन में अहम भूमिका निभाई। आजकल के दौर में फ़ोन और सोशल मीडिया की मदद से लोग आपस में जुड़े रहते हैं और अपने शिक्षकों से जुड़े रहने के यह सबसे अच्छे माध्यम है। कुछ लोग जो शिक्षक का पेशा चुनते हैं, वाकई में काबिल तारीफ़ होते हैं, जो अपने कंधों पर देश का भविष्य संवारने का दायित्व लेकर चलते हैं। नमन है ऐसे हौसलों को, नमन है सभी शिक्षकों को।